ये जिस कोर्स को आप करने के लिए आए हैं, कई लोग इसमें आए होंगे मजबूरी की वजह से कि उनका फर्स्ट ईयर में पहले अटेम्प्ट में सी नीट दिया होगा, नहीं हुआ होगा, कुछ के कुछ मार्क्स कम रह गए होंगे तो आपने मजबूरी में इसको स्वीकार किया होगा। लेकिन कभी आपने इंसाइट अगर इसका देखने की कोशिश की होगी तो ये मेडिसिन के फील्ड में एक बहुत प्रोमाइजिंग कैरियर है जिस पर आज हम चर्चा करेंगे। आज के प्रेजेंटेशन में दो विषयों पर, तीन विषयों पर रादर हम फोकस करेंगे। एक जो हमारा कन्वेंशनल वे ऑफ थिंकिंग है कि BAMS में क्या होता है, एक बियॉन्ड BAMS आप क्या सोच सकते हैं, क्या कर सकते हैं और कहां तक जा सकते हैं, और कुछ Success स्टोरीज मैं आप लोगों के सामने रखूंगा जो आपको हो सकता है थोड़ा सा इंस्पायर करें। ये BAMS की परिभाषा आप लोगों ने सुना होगा कि bachelor of Ayurvedic medicine and surgery, लेकिन ये हमारे मित्र हैं वैद्य बालेंदु प्रकाश जी, एक कार्यक्रम में उनके साथ में हम थे तो उन्होंने बहुत अच्छी परिभाषा इसकी दी है और उन्होंने लिखा है BAMS को a bridge between Ayurveda and modern science. So इसका अर्थ क्या है? जब आप इस परिभाषा की तरफ जाते हैं तो बहुत कुछ आपका future जो है वो आपके सामने दिख जाता है। आप BAMS करने के बाद में बहुत बड़ी Opportunities आपके सामने हैं, जहां आपको जो भौतिक चीजों की दृष्टि से अगर देखें आपको एक अच्छा जॉब मिल सकता है, आपको एक सेटिस्फेक्शन मिल सकता है कि मैं मानव समाज की सेवा के लिए यहाँ आया हूँ। आपको सोसाइटी में एस्टेब्लिश करने के लिए जो जो चीजें चाहिए वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। धन मिलेगा, इज्जत मिलेगी, शोहरत मिलेगी, और खाली भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में एक्सेप्टेंस और रिकॉग्निशन मिलेगी। और एक बात निश्चित आप जान लीजिए कि इसके बाद आपको ये लगेगा कि BAMS केवल और केवल औषध, केवल वेलनेस के लिए ही नहीं है, बल्कि ये एक पूर्णतया औषधीय चिकित्सा का भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। सो BAMS की ये नई परिभाषा है, इसको ध्यान से देखिएगा। अभी ये एक मेरी परिकल्पना थी 2000 में, यानी कि आज से लगभग 21 वर्ष पूर्व ये लोगो हमने डिजाइन करवाया था। इसका थॉटफुल प्रेजेंटेशन क्या है कि आप सब लोग साइंस बैकग्राउंड से आए हुए बच्चे हैं और आप साइंस इन डेप्थ आपको पता होती है। तो Ayurveda जिसको हम एंशिएंट साइंस कहते हैं, उसको आपकी बहुत ज़रूरत है। और हम चाहेंगे, इसका जो लोगों का मेन फो, फोकस है वो ये है कि हमारा Ayurveda को मॉडर्न प्रोस्पेक्टिव में आप किस तरीके से प्रेजेंट कर दुनिया के सामने रख सकते हैं, ये आप लोगों की ही ड्यूटी रहेगी अब आगे से, या फिर आपके हाथ में है कि आप BAMS करें और एक मॉडर्न के अम्ब्रेला के नीचे अपने आप को समेट लें, एक छोटी सी क्लिनिक खोल लें कहीं भी दस बाई दस स्क्वायर फीट की, और एलोपैथ की मेडिसिन से आप स्टार्ट करें, तो आप हमेशा हमेशा सेकंड ग्रेड सिटीजन ही रहेंगे। क्योंकि उस घर में जो आपके घर के सामने है बहुत अच्छा बना है, आप अपने दोस्तों को एक या दो बार घुमाने ले जा सकते हैं, कह सकते हैं मेरे पड़ोसी हैं, मेरे चाचा जी हैं, मेरे रिलेटिव हैं, बट आपको वहां परमानेंटली कोई स्वीकार नहीं करेगा, आप वहां हमेशा नहीं रह सकते। सो एलोपैथ साइड को अगर आप अट्रैक्टिव समझते हैं, यस they are, चूंकि अभी आगे बताएंगे कि उसके रीजन भी कुछ होते हैं, लेकिन आप उसके अम्ब्रेला के नीचे अपने आप को कभी भी ग्रो नहीं कर सकते। सो ये आपके ऊपर है कि आप Ayurveda को सद्योपांत ग्रहण कर उसी के अकॉर्डिंग आप अपने कैरियर को हाइट्स तक ले जा सकते हैं। ये एक वीडियो है, इसको प्ले करने से पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि अभी आपके साथ के बहुत सारे बच्चे एमबीबीएस में सेलेक्ट हो गए होंगे, तो या समाज में जब आप बताएंगे कि मैं BAMS कर रहा हूं, मैं Ayurveda पढ़ने जा रहा हूं, तो एक क्वेश्चन आता है कि आखिर Ayurveda क्या है। तो इसको ध्यान से सु-, सुनिएगा, ये एक मिनट से भी कम की वीडियो है और इसमें एक आम आदमी क्या कहता है Ayurveda के विषय में।
It is about how you achieve a balance. Balance between mind, body, and environment.
It's about bringing balance in life.
Emerging science.
Well-being.
Lifestyle.
Prakriti. Dedication.
Knowledge of life.
Immunity.
Future of medicine world.
For me, it's empowerment.
Health.
Rejuvenation.
Change.
Uh, Ayurveda is about nature.
Dincharya.
Longevity.
Transformation.
So it is an ancient Indian science.
सो, आ, ये आपने देखा, और ये जितने भी कॉमन आदमी हैं ये सब, ये कोई Ayurveda के व्यक्ति नहीं हैं। तो हर आदमी का एक पर्सपेक्टिव है कि वो किस तरीके से Ayurveda को देखता है, लेकिन Ayurveda is a total wholesome of all these views. So आपके सामने एक बहुत अच्छा कैरियर है जिसको आप अचीव कर सकते हैं। अब आप के सामने क्या-क्या चैलेंजेस हैं, हम थोड़ा सा उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। आपके पास में जो मेरा अपना अनुभव रहा है विगत कुछ वर्षों का Ayurveda के कॉलेजेस में जाकर बच्चों के साथ में इंटरेक्ट करने का, एक है कि inferiority complex. हमारे नए बच्चों में सबसे पहला inferiority complex ये आता है कि हम जाना कहाँ चाहते थे, आ कहाँ गए, तो एक्सेप्टेंस लेवल जो है वो बहुत डिस्टर्ब हो जाता है। हमने सोचा था हम वहां जाएंगे, हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, तो उसकी वजह से एक मन के अंदर एक हीन भावना सी पैदा हो जाती है। तो ये नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो हम चाहते हैं वो प्राय नहीं हो पाता, तो उसका अर्थ ये नहीं है कि दुनिया खत्म हो गई, हमारे रास्ते बंद हो गए। एक पुरानी कहावत है कि जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो कोई ना कोई एक नई विंडो दिखाई देती है, उससे पहले वो हमें दिखती भी नहीं है, और वो एक नई अपॉर्चुनिटी होती है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों को दे सकता हूं कि जहां एक डेड एंड पर रोड पहुंच गई और उसके बाद में उन्होंने जितना एक्सील किया, ना वो खुद सोच सकते थे ना उनके दोस्त सोच सकते थे कि ये वहां जा सकता है। सो इसलिए inferiority complex नहीं रहना चाहिए। हम आगे चर्चा करेंगे पर्टिकुलरली inferiority complex पे ही कि inferiority complex क्या है। दूसरा चैलेंज है lack of awareness about Ayurveda as a career in public health. चूंकि मन से सोच के ही नहीं आए थे जब नीट दिया था कि हम Ayurveda में जाएंगे, सोचा कुछ और था, अवेयरनेस नहीं है। इंटरमीडिएट तक बायोलॉजी पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, लेकिन Ayurveda नहीं पढ़ाया जाता, या Ayurveda की नॉलेज आपने एक्वायर की हुई होती है वो एक अलग चीज है, लेकिन उसको विधिवत पढ़ाया नहीं जाता। एक और बहुत बड़ा कारण है वो ये है कि हमारे शहरों में, हमारे गांव में या हमारी लोकेलिटी में जहां से हम आते हैं, वहां Ayurveda के physicians as a ideal बहुत कम जगह पर मिलते हैं। हर एक शहर में कोई ना कोई बड़ा फिजिशियन होगा, बड़ा हॉस्पिटल होगा, तो वहां जब बायोलॉजी लिया है, ये सोचा है कि हम मेडिकल साइंस में जाएंगे, तो मन में आता है कि हम इस जैसे बनेंगे। तो Ayurveda के अधिकांश जगहों पर बहुत अच्छे वेल एस्टेब्लिश physicians नहीं थे। थे शब्द इसलिए यूज कर रहा हूं कि अब बहुत तेजी के साथ में समय बदल रहा है और अब छोटे छोटे शहरों में भी, जिसको हम कह सकते हैं कि तहसील लेवल पर भी Ayurveda के अच्छे फिजिशियंस हैं जो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। आखिरी सवाल जो आप सब के बहुत नजदीक है, मन में आता है कि मैं एक बार और ट्राई कर लूं, नीट एक बार और दे लेता हूं। यहाँ मैं आपको अपने एक मित्र की कहानी सुनाऊं। कहानी नहीं है, वो एक हकीकत है। हमारे साथ में ही मेडिकल ऑफिसर थे हमारे एक मित्र, उनकी बेटी ने इंटरमीडिएट में पीसीएम विद बायोलॉजी लिया और मेन फोकस उसका एमबीबीएस में जाने का था, यानी कि मेडिकल साइंस में जाने का था। पूरे दो वर्ष तक उसने आकाश में कोचिंग भी की and the girl was extraordinary intelligent. Result आया C score 96 plus in intermediate, लेकिन दुर्भाग्य से उसका कहीं भी, उन दिनों सीपीएमटी हुआ करता था, कहीं भी उस बच्चे का एमबीबीएस में सिलेक्शन नहीं हुआ। और उसने ऐसे ही, चूंकि मैथमेटिक्स भी लिया हुआ था, तो उत्तर प्रदेश में यूपी सीट के नाम से वो हुआ, एक एग्जाम होता है इंजीनियरिंग का, उसने उसको भी ऐसे ही अटेम्प्ट किया। उसने कभी नहीं पढ़ा इस दृष्टि से कि मैं इंजीनियरिंग करूंगी, लेकिन उसने गर्ल्स में थर्ड नंबर लिया पूरी यूपी में। Then she realise herself कि क्या मुझे एक साल और खर्च करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसके पेरेंट्स ने कहा कि आपके नंबर बहुत थोड़े से उसे कमी आई है, अगले साल और मेहनत कर लो। But the girl refused straight forward. Then they call me कि आप इसको थोड़ा सा समझाइए, एक साल का कोई वो नहीं होता, फटाफट फटाफट हो जाता है। तो मैंने उनसे बात करी तो उसने कहा अंकल मैं जितनी मेहनत कर सकती थी वो मुझे पता है, इससे ज्यादा मेहनत मैं नहीं कर सकती थी, तो why should I waste my one year which is very very important, और मैं नहीं करूंगी, मैं इंजीनियरिंग करूंगी। उसके पेरेंट्स ने उसकी विचारों को वैल्यू किया। उसके बाद में उस लड़की ने सक्सेसफुली इंजीनियरिंग की। उसके बाद में उसका सिलेक्शन हुआ, वो इसरो में हुआ, कैंपस प्लेसमेंट इसरो में हुआ। एक से डेढ़ साल उसने वहां काम किया। Then she realise कि मुझे आगे बढ़ना है। उसके बाद में उसने अपने आप से ही जीआरई क्रैक किया और वो अमेरिका में एमएस करने के लिए चली गई। आज वो लड़की टेरिटरी हेड है नेटफ्लिक्स की, और आप सारे बच्चे नेटफ्लिक्स जरूर जानते होंगे। ये दृष्टांत मैं केवल इसलिए दे रहा हूं कि आपको आपसे ज्यादा जज कोई नहीं कर सकता। अगर आपको लगता है कि हाँ मैंने मेहनत कम की है और मैं शायद और मेहनत करूं तो मैं अगली बार क्रैक कर सकता हूं, तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर ईमानदारी से आपने ये इवेलुएट कर लिया कि मैं इससे ज्यादा मेहनत नहीं कर सकता या कर सकती, तो आपको ध्यान लगाकर अपने इस ग्रेजुएशन की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। कारण उसका ये है कि अगर आप एक साल और नीट देना चाहेंगे तो आप BAMS का फर्स्ट ईयर भी क्लियर नहीं कर पाएंगे, और अगर आप पास भी हो गए तो आपको जो नॉलेज फर्स्ट ईयर में मिलनी चाहिए Ayurveda के बेसिक प्रिंसिपल्स की, वो नहीं मिलेगी, तो आप पूरे अगले चार साल में भी स्ट्रगल करते रहेंगे। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप को इवेलुएट कीजिए, अपने आप को एनालाइज कीजिए और बहुत ऑनेस्टली अपने आप से पूछिए कि क्या आप इससे ज़्यादा मेहनत करके कुछ कर सकते हैं। इफ आंसर इज येस, हाँ जाइए, गो फॉरवर्ड। लेकिन अगर आंसर ऐसे ऐसे हो रहा है या डेफिनेटली नहीं भाई हम इससे ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकते, अगर ऐसा हो रहा है तो please don't waste your time, concentrate on BAMS, और अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं। inferiority complex की मैंने बात करी, वो क्यों है, क्यों आता है, तो उससे पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि inferiority complex आखिर है क्या। ये हमारे अंदर एक इस तरीके की बहुत गहरी फीलिंग आ जाती है कि हमारे अंदर कोई कमी है, और उससे क्या होगा, हमारे अंदर कई फैक्टर्स होते हैं उसके, उसके जिसकी वजह से हमें इंफीरियरिटी महसूस होती है कि हमारे अंदर कोई कमी है, और वो कमी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि हम हर चीज़ को दूसरों से कम आंकने लगते हैं। और इसका इम्पैक्ट क्या होता है? इसका इम्पैक्ट उस व्यक्ति की परफॉर्मेंस पे होता है। अगर वो स्टूडेंट है तो वो अच्छे से पढ़ नहीं सकता, अगर वो कहीं जॉब कर रहा है तो वो अच्छे से अपने जॉब को परफॉर्म नहीं कर सकता, और धीरे-धीरे आत्मविश्वास खत्म हो जाता है। जो सेल्फ एस्टीम है उस पर ये इसका बहुत जबरदस्त इम्पैक्ट होता है। स्टूडेंट्स जो हैं उनके अंदर अगर वो inferiority complex है तो उनके अंदर कोई नई इंफॉर्मेशन को वो रिसीव या अंडरस्टैंड करने की क्षमता ही खो देते हैं। तो ये इस तरीके से आपने आपको inferiority complex से बचाना है, और धीरे-धीरे ये इंफीरियरिटी एक ऐसी स्टेज में पहुंच जाती है कि अपने आप को ये लगता है कि मेरे अंदर तो कमी है ही नहीं और मैं ऐसा ही हूं, सो टोटल ब्लैकआउट। तो inferiority complex, अच्छा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी बिल्कुल ऐसा ही नहीं परिभाषाओं के साथ में है। वो व्यक्ति ये समझने लगता है कि मेरे से ज्यादा कोई नहीं जानता और मेरे आगे पीछे या मेरे आसपास में जितने भी लोग हैं उनके अंदर कोई कमी है and I am superior to them. And slowly and slowly वो सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स इस तरीके से उसके अंदर इनबिल्ट हो जाती है कि वो ये समझने को तैयार ही नहीं होता कि ऐसे भी लोग हो सकते हैं जिन्हें तुमसे ज्यादा पता हो। तो दोनों ही स्थिति बहुत खराब है। और BAMS के बच्चे, उनके अंदर सबसे बड़ी इन्फीरियरिटी ये रहती है कि हम एमबीबीएस में सेलेक्ट नहीं हुए।
So it is it is a matter of few numbers कि आप फेंस के उधर नहीं जा पाए, इधर रह गए। तो nothing to be worried about, इसमें इंफीरियरिटी जैसी कोई चीज होनी ही नहीं चाहिए। अभी क्या है कि हर व्यक्ति जो है वो Success चाहता है, सफलता के लिए हम काम करते हैं, हम ऊंचाइयों तक पहुंचे। ये विषय हम आ, एक अच्छी personality कैसे बने उसके आरंभ में हम लेते हैं कि Success जो है वो एक दिन में अचीव नहीं की जा सकती, और जो सीढ़ी है उसी से, यानी कि स्टेप बाय स्टेप आप Success पर पहुंच सकते हैं, वैसे आप Success अचीव नहीं कर सकते। और एक इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो सक्सेसफुल लोग हैं उनकी स्टोरी जब आप सुनते हैं तो बजाय उस सीढ़ी को तलाश करने के लिए जिस सीढ़ी को लगाकर वो आगे गए हैं, try to understand how they create this ladder, ये Success का स्टेप इन्होंने कैसे अचीव किया है बजाय उस सीढ़ी को ढूंढने के। तो एक अच्छी personality का ये पहला गुण होना चाहिए कि उसका पूरा फोकस हो कि I have to get success और I want to be successful in my life. तो उसकी personality अच्छी होनी चाहिए। उसके कुछ थोड़े से, बहुत ज्यादा नहीं है, थोड़े से गुण हैं। क्या है personality? पहले तो ये भी जानना चाहिए ना कि personality कहते हैं कि personality development करेंगे हम, तो first of all we must learn, we must know कि personality आखिर होती क्या है। तो किसी भी व्यक्ति का व्यक्तित्व, उसके गुण और उसकी वर्किंग स्टाइल का एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो उसके कैरेक्टर में झलकता है। वो जैसा अंदर से हम हैं वैसा ही दिखता है। और किसी भी व्यक्ति की personality कैसे डिसाइड होती है, उसका कैसा बिहेवियर होगा, उसका कैसा प्रेजेंटेशन होगा, उसकी एजुकेशन कैसी होगी, उसका एटीट्यूड कैसा होता है, क्या उसके कैरेक्टर्स हैं, क्या उसकी मॉरल वैल्यूज हैं, ये बहुत सारी चीजों का एक होलसम जो है वो personality कहलाता है। अब personality को जज कौन करता है? हम खुद तो अपनी personality को जज करते नहीं है। हमारी इन्हीं बातों के आधार पर दूसरे लोग हमारी personality को जज करते हैं। कहते हैं यार उसकी तो बड़ी इरिटेटिंग personality है या उसकी बड़ी अच्छी personality है। तो ये सारी चीजें आपके अंदर हैं, इनके कंपोजिशन से, इनके कॉम्बिनेशन से ही किसी की personality बनती है। अब personality तो आपकी हो गई, लेकिन personality को आप कैसे अचीव करेंगे? ये दस चीजें हैं एक अच्छी personality को व्यक्त करने के लिए या अचीव करने के लिए। और इनमें से ये सर्कल में इसीलिए बनाई गई हैं कि आप जहां से शुरू करना चाहें उत्तरोत्तर उसी तरीके से आप अचीव कर पाएंगे। अभी हम अगर स्टार्ट करते हैं कॉन्फिडेंस से, तो आप कॉन्फिडेंट होने चाहिए।
तो कॉन्फिडेंस के लिए क्या जरूरी है? इसके लिए हम एक एग्जाम्पल दिया करते हैं कि अगर किसी ने कहा कि मुझे दिल्ली में राष्ट्रपति भवन जाना है और आप वहां कभी गए नहीं हैं, गूगल पे आपने देखा है, तो आप बताएंगे कि ऐसे ऐसे जाइए तो वहां एक बड़ी सी बिल्डिंग है और वो राष्ट्रपति भवन है। लेकिन अगर वहां गए हैं तो आप कैसे बताएंगे? आप रेलवे स्टेशन पे उतरेंगे या एयरपोर्ट पर उतरेंगे, वहां से आप टैक्सी लेंगे या इस नंबर की बस लेंगे या मेट्रो में बैठेंगे, फिर उसके बाद में आप फला स्टेशन पर मेट्रो से उतरेंगे, वहां के बाद आप राष्ट्रपति भवन जाएंगे और वहां जाते वक्त ये ये प्रोसीजर, यानी आप वहां जा चुके होते हैं तो you have the impact inner knowledge of that place, इसलिए आपके अंदर कॉन्फिडेंस के साथ में आप कह देंगे कि हाँ आप वहां जाइए। इसीलिए कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी है और कॉन्फिडेंस आता है ज्ञान से। सो जो भी चीज आप कर रहे हैं उसको अच्छे से सीखने के लिए आपको आगे आना पड़ेगा। दूसरा गुण है कम्युनिकेशन। आप कम्युनिकेट कैसे करते हैं? अगर आप कम्युनिकेट नहीं कर पाते, interpersonal communication is a skill, पूरा का पूरा एक दिन इसमें जाया जा सकता है कि हमें एक दूसरे के साथ में कैसे बात करनी चाहिए, कौन से रिलीवेंट क्वेश्चंस हैं जो हमें नहीं करने चाहिए या जिनको हमें अवॉइड करना चाहिए। सो, एक गुड कम्युनिकेशन स्किल एक पर्सनालिटी का बहुत महत्वपूर्ण स्टेप है। आपकी अपीयरेंस भी बहुत कुछ कहती है। आप ढीले ढाले हैं, बैठे हुए हैं क्लिनिक में ऐसे ही चुपचाप, कोई पेशेंट आता है, नमस्कार डॉक्टर आइए भैया, और एक आइए, यस प्लीज welcome. तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो आपके अपीयरेंस से आपकी पर्सनालिटी को डिनोट करती हैं। फिर आता है पैशन फॉर वर्क। अगर आपको काम करने में आनंद नहीं आ रहा है, उसके प्रति आप पैशनेट नहीं हैं, तो आप उसको अच्छे से नहीं कर सकते। आपने देखा भी होगा, अभी आप इंटरमीडिएट कर कर आए, कुछ लोग हो सकता है बीएससी करके आए हों, फर्स्ट ईयर करके आए हो बीएससी का, तो आपने देखा भी होगा कि आउट ऑफ your curriculum कुछ विषय ऐसे होते हैं जो आपके क्लोज टू your heart होते हैं या आपका इंटरेस्ट ज्यादा होता है, तो उनमें आप बहुत पैशनेटली पढ़ते हैं बाकी के मुकाबले में। तो आपको अब Ayurveda पढ़ना है, so you must be very passionate about knowing the Ayurveda और रीडिंग द Ayurveda. उसके बाद में ऑप्टिमिज्म, सबसे बड़ा हथियार है आशावाद। अगर आप यही सोचते रहेंगे यार इतनी मेहनत भी करी उसके बाद भी हमारा जो है BAMS में हो गया, बड़ा दिक्कत हो गई, तो ये पैसिव चीज नहीं है और ये एक अच्छी चीज नहीं है। आपको निराशावादी नहीं होना चाहिए। निराशावादी होने से बहुत सारे अवगुण आते हैं। आशावादी होना चाहिए और हमेशा आशा के साथ आगे बढ़ना चाहिए। बॉडी लैंग्वेज, जहां अपीयरेंस और बॉडी लैंग्वेज में थोड़ा सा डिफरेंस है। अपीयरेंस आपकी डिनोट की जाती है, आप क्या पहनते हैं, किस तरीके का आपका हाइजीन है और बॉडी लैंग्वेज है कि जैसे ही आप चलते हैं आपका कॉन्फिडेंस उसमें झलकता है। आप बहुत डिसेंट हैं, आप बहुत बदतमीज हैं, ये आपकी बॉडी लैंग्वेज ही बता देती है। उसके बाद में सोशल स्किल्स आता है। सोशल स्किल्स का मतलब ये नहीं है कि आप व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर क्या कितने एक्सपर्ट हैं। सोशल स्किल्स मीन्स है कि आप एक सोसाइटी में किस तरीके से मिक्सअप होते हैं, किस तरीके से सोसाइटी में दूसरे लोगों के साथ बिहेवियर करते हैं, किस तरीके से लोगों के साथ अट्रैक्ट करते हैं लोगों को। इसके लिए एक सबसे बड़ा उदाहरण है कि आप दो दोस्तों के बीच में, चार दोस्तों के बीच में बैठे हुए हैं, आप जो बातें वहाँ आपस में कर सकते हो सेम सब्जेक्ट पर आप अपने बहन के साथ अगर बैठे हो नहीं कर सकते, आप अपने पेरेंट्स के साथ में बैठे हुए हो तो वहाँ उन बातों को नहीं कर सकते। आप एक बुजुर्ग से बात करें तो उसमें अलग आपकी सोशल एटिकेट होंगे और आप अपने हम उम्र से बात करेंगे उनसे बात करने के तरीके में बहुत अंतर हो जाता है। तो ये सोशल स्किल्स अगर नहीं है तो इनको डेवलप कीजिए। साइंटिफिकली बहुत सारे टूल्स आते हैं जिनसे आप अपनी स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं। लीडरशिप क्वालिटी, लीडरशिप क्वालिटी का मतलब नहीं है कि आप इलेक्शन लड़ेंगे या स्टूडेंट यूनियन का इलेक्शन लड़ेंगे और आप लीडर कहलाते हैं। लीडरशिप क्वालिटीज का मतलब होता है या लीडरशिप स्किल्स का मतलब ये होता है कि आपके अंदर इस तरीके की क्वालिटी होनी चाहिए कि कभी भी अवसाद में या कभी भी इमरजेंसी में या कभी भी किसी काम को करने के लिए कुछ कहा जाता है तो आप आगे से आगे आकर लीड करें कि हाँ इस काम को मैं करूँगा या इस काम को मैं हम सब मिलकर कराएँगे। या आपने देखा भी होगा कि दस लोगों में अगर कोई जॉब दिया जाता है, कोई वॉलंटियर काम दिया जाता है तो करना सब चाहते हैं, लेकिन आगे बढ़कर कहने वाले दस में से एक या दो ही मिलेंगे। So these are called as the leadership qualities. Listening बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लर्निंग से पहले का स्टेप है लिसनिंग। मैं पहले दिन भी आप लोगों की वर्कशॉप में जुड़ा हुआ था और जब इनॉग्रल सेशन चल रहा था तो मैं देख रहा था कि आप कितने उतावले हैं, किस तरीके से चैट बॉक्स में आप चैट कर रहे हैं। तो it shows that you are not a serious listener. और अगर आपको जानना है तो आपको सुनना पड़ेगा, बिना सुने आप बिल्कुल कुछ जान नहीं पाएँगे और उसको कहेंगे कि इररिलेवेंट आप हो जाएँगे किसी भी चीज के लिए। सो सीख, सीखिए, सुनना सीखिए, लोग जानना सीखिए कि मैं कैसे चीजों को सुन सकता हूं, कैसे चीजों को जान सकता हूं। कोई भी नई चीज जो है वो जरूरी नहीं है पहले से आती हो। इसके लिए एक स्लाइड हमेशा हमारी रहती थी, अभी मैंने इसको रिमूव किया है। वो है, उसका एक टैग लाइन भी है हमारी कि life starts with a dot, so does the knowledge.
अभी आप आगे पढ़ेंगे, जब फिजियोलॉजी में जाएंगे, एनाटॉमी में जाएंगे आगे, तो आप देखेंगे कि जो फीटस का डेवलपमेंट होता है वो एक डॉट से होता है और धीरे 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 नाइन मंथ में कंप्लीट फीटस एक ह्यूमन बीइंग में कन्वर्ट हो जाता है। इसी तरीके से नॉलेज भी can be start from the scratch. आपको इससे पहले Ayurveda की नॉलेज नहीं थी तो it's not a big deal, आज से उसको पढ़ना शुरू कीजिए, धीरे धीरे ग्रो करती है। तो लर्निंग एटीट्यूड आपके अंदर होना चाहिए, तो आप अपने आप को कहीं भी पीछे नहीं पाएंगे। तो ये दस पॉइंट्स हैं बच्चों पर्सनालिटी के, और ये वैसे तो बड़ा विषय होता है, एक एक पर एक एक घंटा बोला जा सकता है कि what are the tools to increase your learning attitude और what is the tools to get confidence. लेकिन कहीं से भी शुरू करें आप, आप लिसनिंग से शुरू करेंगे तो अच्छा लिसनर होगा, वो लर्न अच्छा करेगा, उसके बाद कॉन्फिडेंस आएगा, आप अच्छे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा एक चक्र है, इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान से समझिएगा और अपने आप को एक अच्छे ह्यूमन बीइंग की तरह पेश कीजिए। अब ये बता दिया, लेकिन आप इसको अचीव कैसे करेंगे? छोटे छोटे टिप्स हैं, ज्यादा नहीं है। आप ये देखिए, अपने आप को जज कीजिए, अपने आप को जज कीजिए, और अगर आप इस तरीके का कहीं बैठे हुए हैं तो लोग क्या समझेंगे, और ऐसे ये बच्ची जो बैठी हुई है उदास, ये कैसे होगी? तो ये आपकी अपीयरेंस है which shows your inner, कि आपके अंदर चल क्या रहा इस समय। बहुत उदास होना, चीयरफुल होना अगले को भी बहुत प्रभावित करता है। इसी तरीके से आप क्या पहनते हैं, जो मैंने अपीयरेंस और बॉडी लैंग्वेज की बात करी है, ये बहुत ज्यादा आप एक जिस प्रोफेशन में जा रहे हैं, लोग आपको एक आइडियल मानते हैं, ये इतना ज्यादा फॉर्मल ड्रेस भी आपके लिए अच्छा नहीं है। और इतना ज्यादा ये अगर आप लोगों ने टीवी वीवी देखा हो, ये सन्यासी Ayurveda वाले महाराज हैं, इनका Ayurveda से कोई लेना देना नहीं है सिवाय इसके कि दवाई बेचते हैं। और बीच में एक क्वालिफाइड प्रोफेशनल की तरह आप किस तरीके से बिहेव कर सकते हैं, ये सारी चीजें आपकी जज करने की हैं कि मैं इनको अपने अंदर लाऊंगा। अभी आप फर्स्ट ईयर में आ गए हैं, इतनी बातें मैंने पर्सनालिटी की और Ayurveda के विषय में बताई, तो ये भी काम हमारा ही होगा ना कि आपको बताएं कि आप कैसे अपने आप को future के लिए तैयार करते हैं। सबसे पहली चीज, आज आप यहाँ मेरे विचार से, आ, अभी मेरा स्क्रीन फुल है तो मैं देख नहीं पा रहा हूँ कि कितने बच्चे इस समय जुड़े हुए हैं। हाँ, लगभग 500 से ऊपर बच्चे इस समय जुड़े हुए हैं। और आप अपने आप को ये देखिए कि आप ये जो भी हम बोल रहे हैं ये आप कैसे याद रखेंगे।
तो हमेशा आज से ही एक हैबिट आप बना लीजिए कि हर चीज को हमें नोट डाउन करना है, हर चीज को लिखना है। अभी जब फिजिकली आपका कॉलेज खुल जाएगा या जो अभी ट्रांजैक्शनल कोर्स में आप गए होंगे अपने कॉलेजेस में, तो वहां जो है आपने देखा होगा कि शुरू से लेकर सवेरे 9-10 बजे से लेकर और शाम तक आप कितने लोगों से मिले। आप हर चीज को लिखिए, आज मैं अमुक से मिला, आज मेरी उससे ये बात हुई। इसमें आदत डालिए, आप लोगों को नहीं है आदत, लेकिन हमेशा से एक डायरी और एक पेन साथ रखिए। कहीं कुछ भी आपको दिख रहा है, अच्छा दिख रहा है, बुरा दिख रहा है, आप उसको नोट डाउन कीजिए। और तीन वर्ड मैं कहता हूं, ये मेरी हमेशा से पेट वो है, ऑब्जेक्टिव्स, फोकस एंड प्रोग्रेस। आपके ऑब्जेक्टिव्स सेट होने चाहिए, वो मैं या कोई और नहीं बता सकता, एग्जाम्पल दी जा सकती। अभी आपका ऑब्जेक्टिव है कि मुझे अच्छे से Ayurveda पढ़ना है। डोंट मेक बिग ऑब्जेक्टिव्स, बहुत बड़े बड़े गोल अभी से स्थापित करने की जरूरत नहीं है। फिलहाल आपको फर्स्ट ईयर पास करना है, आपको Ayurveda को बेसिक समझना है, तो ऑब्जेक्टिव्स आपका फिक्स हो गया। उसके बाद उस पर फोकस कीजिए, इधर उधर डाइवर्ट अपने मन को मत होने दीजिए। और एक प्रोग्रेस की स्पीड फिक्स कीजिए। कोई भी चीज है आप उसको एक फ्लो चार्ट बनाइए कि मुझे ये चीज इतने दिन में सीखनी है, किस तरीके से सीखनी है। एक दूसरे के साथ में आप बात करिए और डिस्कशन कीजिए। दूसरी चीज है कि आप किस चीज को ज्यादा महत्व देते हैं, फैसिलिटीज वर्सेस फैकल्टी। इसमें आज आपको कई सारे वर्ड मिलेंगे जिनका Ayurveda से कोई लेना देना नहीं। All these are the terminology of management actually. तो फैसिलिटीज वर्सेस फैकल्टी, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक बहुत पुराना पैटर्न है कि जब भी वहाँ बच्चे एडमिशन लेने के लिए जाते हैं यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ ये चर्चित रहता है कि मुझे सेंट स्टीफेंस मिल जाए, मुझे मुझे हिंदू कॉलेज मिल जाए, मुझे एसआरसीसी मिल जाए, श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स। तो वहां भी काउंसलर्स यही कहते हैं कि don't run behind the institutions, facilities की तरफ मत भागिए। आप ये देखिए कि जो आपको सीखना है उसको सिखाने वाले कैसे हैं। अब ऐसे कई आयुर्वेदिक कॉलेज हैं जिनके बिल्कुल बराबर में मेडिकल कॉलेजेस भी हैं, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और Ayurveda के <clears throat> सॉरी Ayurveda कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत अंतर दिखाई देगा, लेकिन वो एज पर गाइडलाइंस है। तो उसकी तरफ देखकर परेशान मत होइएगा कि हमारे यहाँ कुछ नहीं है। आपके पास अच्छे अध्यापक हैं, आपको सिखाने वाले लोग हैं, तो सिर्फ आपको उसी पर फोकस करना है। दूसरा ये है कि आपको लाइब्रेरी की आदत डालनी पड़ेगी।
लाइब्रेरी का मतलब फिजिकल लाइब्रेरी तो है ही है, लेकिन अभी कोविड टाइम में जहाँ सारा कुछ ऑफलाइन हो रहा है, ऐसे में लाइब्रेरी से मेरा मतलब है कि आपको अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड ही सर्च नहीं करनी है, उससे अलग भी आप देखिए और एक निश्चित दिन का 24 घंटे में एक टाइम फिक्स कर लीजिए। आप उसको 15 मिनट दे सकते हैं, एक घंटा दे सकते हैं, दो घंटे दे सकते हैं, that depend upon your availability of time and your interest towards the subject. Subject से रिलेटेड तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, आप जनरल नॉलेज के विषय में भी जरूर पढ़िए, कुछ मोटिवेशनल लिटरेचर पढ़िए जिससे आपको लगे कि अमुक व्यक्ति था, BAMS हमारी तरह से किया और आज वो कहाँ है। उसके बाद में मेंटर सेलेक्ट कीजिए। मेंटर में सेलेक्ट करने में कॉलेजेस का बहुत बड़ा रोल है। अभी अब यहाँ आप पिछले चार दिन से हैं तो we are also providing a platform, हम आपको मेंटर कर रहे हैं, तो आप अपने कॉलेज के सीनियर को भी अपना मेंटोर बना सकते हैं, अपनी फैकल्टी में से किसी एक को मेंटोर चूज कर सकते हैं। और वो मेंटोर जब आप चूज करेंगे तो वो एक खाली टीचर और अध्यापक और विद्यार्थी का रिलेशन नहीं है, वो एक ऐसा होगा कि जहां आप अपनी हर कमी को उसके सामने चर्चा करेंगे, अपनी अच्छाई को, अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी वीकनेस को। और वो मेंटोर अगर असली में मेंटोर है तो वो उसको सुन के ना हंसेगा ना आपको अप्रिशिएट करेगा, वो उसको एनालाइज करेगा और उसी के अकॉर्डिंग वो अगले पांच साल तक आपके साथ में बिहेव करेगा। एक आउटपुट वर्सेस इनपुट। अब आपने अगर फ्रेश जूस पीना है और आपने अनार का जूस पीना है तो अनार के जूस को का आउटपुट लेने के लिए अनार ही ना डालना पड़ेगा उसमें, उसमें गाजर डालने से तो अनार का जूस नहीं निकल सकता। सो, ये बहुत ध्यान रखना है आपको कि आपको एक अच्छा फिजिशियन बनना है, आपका आउटपुट टारगेट है कि मुझे एक बहुत अच्छा फिजिशियन बनना है, तो उसके लिए इनपुट क्या दे रहे हैं आप? इनपुट देंगे तभी एक अच्छे फिजिशियन के रूप में आपका आउटपुट होगा या आउटकम होगा। कभी आगे मौका मिलेगा तो आउटपुट और आउटकम में क्या अंतर है वो भी चर्चा करेंगे। और इसमें जो लास्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो ऑब्जर्वेशन एंड इंटरेक्शंस हैं। ऑब्जर्व करने की पावर डालिए। अगर आप कॉलेज में हैं और अपने हॉस्टल से अपने क्लासरूम की तरफ जा रहे हैं तो आपके पैसेज में अगर प्लांट्स लगे हुए हैं तो उनको देखिए, आपको नहीं पता उनका क्या नाम है, don't wait, forget it, लेकिन उनको देखिए। और जब आपको लगेगा ये तो कोई जाना पहचाना सा लग रहा है, तब आपके अंदर जिज्ञासा होगी कि मैं इस प्लांट का नाम जानूं। जब तक आप ऑब्जर्वेशन ही नहीं करेंगे कि ये भी कोई प्लांट है क्या, तब तक आपके अंदर वो जिज्ञासा नहीं आएगी। हर एक चीज में ऑब्जर्व कीजिए, दूसरे लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं उसको ऑब्जर्व कीजिए, मैं कैसे बिहेव कर रहा हूं उसको ऑब्जर्व कीजिए, और इंटरेक्शन की पावर बढ़ाइए। अपने साथियों के साथ इंटरेक्शन कीजिए, अपने सीनियर्स के साथ में इंटरेक्शन कीजिए। ये एक्चुअल में ऑब्जर्वेशन और इंटरेक्शन जो है आपका उस समय बहुत काम आएगा जब थर्ड ईयर में आपका क्लिनिकल स्टार्ट होगा।
आपको कोई पेशेंट को ट्रीट करने के लिए नहीं देगा, पेशेंट्स को हाथ भी नहीं लगाने देंगे, लेकिन वहां आपके प्रोफेसर ओपीडी में होंगे, आप उनके साथ में होंगे। तो जब तक आपके अंदर ऑब्जर्वेशन पावर्स क्रिएट नहीं करेंगे आप, पेशेंट ने अपनी प्रॉब्लम बताई, फिजिशियन ने उसकी प्रॉब्लम सुनी, उसके बाद में आपके प्रोफेसर ने उसके लिए कुछ ट्रीटमेंट दिया, यहाँ आपका ऑब्जर्वेशन रहेगा कि पेशेंट ने ये प्रॉब्लम बताई तो सर ने ये लिखा, अगली बार जब उसी तरीके का दूसरा पेशेंट आएगा तो सर ने दूसरा लिखा। ये आपकी तभी समझ में आएगा जब आप ऑब्जर्वेशन पावर आपके अंदर होगी। फिर आप इंटरेक्ट कीजिए, सर आपने पिछले पेशेंट को ऐसे लिखा था। ये सारी चीजें अगर आप अभी से डेवलप नहीं करेंगे तो वहां भी खाना पूरी होगी। No one is caring for you. आपको नॉलेज देने के लिए लोग तैयार हैं। अब वो जमाना चला गया कि गुरुजी डंडा मार के पीट पीट के आपको पढ़ा देंगे। ये ना अप टू you कि आप कितना किससे लेना चाहते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपके future के लिए रखी हैं यहाँ पर, आपको इनसे अभी से आरंभ करना देना पड़ेगा तो आप एक बहुत अच्छे स्टूडेंट से एक बहुत अच्छे फिजिशियन के रूप में कन्वर्ट हो जाएंगे। अभी जो, अ, BAMS के विषय में आपने, आपके मन में क्या है, अभी तक तो डिलेमा यही था कि मैं किधर जाऊं। अब जब BAMS कर लेंगे, मैं इसमें बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि अभी आपका फर्स्ट ईयर है, लेकिन ये इंसाइट देना आपको बहुत जरूरी है। क्या है कि मैं प्रैक्टिस करूंगा इसके बाद में, तो मैं एलोपैथ की प्रैक्टिस करूंगा या मैं Ayurveda की प्रैक्टिस करूं। मैं अगर जॉब में जाना चाहता हूं तो मैं कहाँ जाऊंगा? मैं नर्सिंग होम्स में जाऊंगा, वहां रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर बनूंगा या कैजुअलिटी मेडिकल ऑफिसर बनूंगा, या मैं आईसीयू को मैनेज करूंगा। Everywhere our BAMS graduates, they are managing ICU like anything. उसके बाद में अगर मैं एकेडमिक्स में जाऊंगा तो मैं किस सब्जेक्ट में जाऊंगा? तो ये कुछ डिलेमा हैं जो हमारे बच्चों के साथ थ्रू आउट फाइव, फाइव इयर्स तक चलते रहते हैं, लेकिन वो फर्स्ट ईयर में ही उसको डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे किधर जाना है। अगर आपको एकेडमिक्स में जाना है तो आप एमडी करना चाहेंगे, एमएस करना चाहेंगे या डिप्लोमा और सर्टिफिकेट के कुछ कोर्सेज अवेलेबल हैं। यहाँ ये अगर आपने मोटो बना लिया कि नहीं मुझे तो पीजी ही करना है, तो बेटा ये it is not a good practice, ये अच्छी बात नहीं है। अपने आप को एक्सप्लोर कीजिए कि मुझे जो है फिजिशियन बनना है तो आपको क्लिनिकल सब्जेक्ट मिल रहे हैं तो जाइए, अदरवाइज मत जाइए। उसके बाद में एक वर्ड ये आपके सामने अगर दिख रहा होगा स्क्रीन पे, SMS, subject matter specialist, यही सब कुछ है। अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है तो became the master of that by acquiring knowledge from here, there and anywhere.
एस्टेब्लिशमेंट, कोचिंग, राइटिंग, ये बहुत सारे ऐसी चीजें हैं कि जो एकेडमिक्स में आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। उधर अगर आप प्राइवेट प्रैक्टिस में जाना चाहते हैं तो एक बहुत रफ सा आइडिया है कि आप क्लिनिक कर सकते हैं, एक छोटी सी क्लिनिक स्टार्ट कर सकते हैं, आप आयुर्वेदिक हॉस्पिटल यूज स्टार्ट कर सकते हैं, आप पंचकर्मा का सेटअप बना सकते हैं, या बहुत नई चीजें जो आज से ही आप जिनको फोकस में रख सकते हैं, life style management without using any medicine. आप प्रकृति पढ़ेंगे अभी जैसे जैसे आगे जाएंगे, आहार विहार पढ़ेंगे कि किस तरीके से हमारा जो आहार विहार Ayurveda ने फोकस किया है, it's more than आहार विहार, it acts like medicine also. तो आप उसको अंगीकार करके आप एक्सक्लूसिव क्लिनिक्स उसके कर सकते हैं या अपनी क्लिनिक में एक्सक्लूसिव डेज उसके लिए रख सकते हैं। वेलनेस और मल्टी डिसिप्लिनरी हॉस्पिटल्स आप खोल सकते हैं। एक बहुत नया फील्ड है न्यूट्रिशन और डाइटेटिक्स का, Ayurveda के लोगों के लिए ये वरदान है, ये समझिए आप। प्रकृति और नाड़ी परीक्षा के लिए एक्सक्लूसिव क्लिनिक्स खोल सकते हैं। उसी तरीके से स्वर्ण प्राशन और जो गर्भ संस्कार हमारा है उसके लिए आप अलग से क्लिनिक खोल सकते हैं। मतलब ये इतना वाइड एरिया है जिसमें सुपर स्पेशलिटी कह सकते हैं आप इसको। ये कुछ Success स्टोरीज हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा, बहुत देर से आप सुन भी रहे होंगे, आधा घंटे से ज्यादा हो गया है। ये बहुत सारे फोटोज हैं, इसमें सात आठ दस फोटोज हैं। इनको हम दो कैटेगरी में आपके सामने लेकर आए हैं। एक वो हैं जो आपसे पांच से सात साल बड़े हैं या दस साल बड़े होंगे, आप ही की लगभग एज के हैं, जिन्होंने BAMS किसी ने चार साल पहले किया है, किसी ने सात आठ साल पहले किया। एक ग्रुप ऐसा है कि जो फिफ्टी इयर्स के आसपास हैं, but not more than fifty years, वो कैसे एक्सेल किए हैं अपने अपने फील्ड में। अभी ये देखिए, ये चारों लोग जो हैं they are below forty, यानी कि पैंतीस वर्ष के आसपास के हैं। तो इसमें आप, ये आशीष है, छिंदवाड़ा में है, दो हज़ार तेरह या चौदह में इन्होंने ग्रेजुएशन किया। ये सारे ही दो हज़ार तेरह के बाद के पास आउट हैं। आ, इनका इंटरेस्ट किसमें था? मेडिसिन फॉर में, मैन्युफैक्चरिंग में। कुछ साल तक क्लिनिक किया, अपने लिए मेडिसिन बनाते थे, उसके बाद में क्लिनिक बंद करके मेडिसिन बनाने लगे। तो आपका अगर interest during these five year जिसमें भी जाता है, आप उधर जाइए, अपने आप को एक्सेल करेंगे। आप छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में हैं। प्रज्ञान त्रिपाठी, आप उज्जैन में हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों लोग, और नाड़ी विशेषज्ञ के रूप में और एक पंचकर्मा सेंटर इन्होंने बना रखा है। ये अपने अनुज जैन हैं, आजकल फेसबुक पर अगर आप लोग देखते हो तो काफ़ी एक्टिव हैं, ग्वालियर में हैं, इमरजेंसी मेडिसिन के एक अच्छे ज्ञाता के रूप में हैं। Akshay Chauhan is quite young और पैरासर्जिकल की ट्रेनिंग भी देने लगे हैं। रक्तमोक्षण है, जलोकावचरण है, कपिंग है, इस तरीके के ये सारे नए बच्चे हैं। शशांक मलिक हैं, नोएडा जैसी महँगे सेक्टर में, सेक्टर 26 में एक्सक्लूसिव पंचकर्म का सेंटर चलाते हैं। और डे वन से जैसे ही पास किया था, इनका यही था कि मुझे केवल और केवल मुझे जनरल प्रैक्टिस नहीं करनी, मुझे पंचकर्म का ही सेटअप लगाना है। इसी तरीके से ये ये भी उतने ही यंग हैं जितना आप लोग हैं। श्याम तिवारी हैं, उत्तराखंड उत्तरांचल Ayurvedic कॉलेज से BAMS किया, उसके बाद में इनको लगा कि नहीं, संस्कृत पढ़े बिना मेरा काम नहीं चलेगा, तो बेंगलोर में एकेडमी ऑफ Ayurveda है, वहाँ गए, एक वर्ष तक इन्होंने वहाँ पर संस्कृत का अध्ययन किया, Ayurveda को रिविजिटेड किया और अब इलाहाबाद में जो वहाँ का टॉप मोस्ट सबसे महँगा कमर्शियल मॉल है, वहाँ आप प्रैक्टिस करते हैं। साहिर लेंगर हैं, बहुत छोटे से कस्बे में, अखनूर के पास में एक छोटा सा कस्बा है जम्मू कश्मीर में, वहाँ अपनी एक्सक्लूसिव Ayurveda की क्लिनिक चलाते हैं, जम्मू से ही पास आउट किया है। ये हार्दिक जी हैं, ये अभी हम लोगों ने एक कोविड पर एक लेक्चर सीरीज की है। आप एक गुजरात में भावनगर में आप एक्सक्लूसिवली कोविड के हॉस्पिटल के सुपरिंटेंडेंट हैं। ऐसे ही आप, आपका भी इतना ही एज है और मेहुल जी हैं, आप भी गुजरात से हैं। ये अपने महेंद्र जी हैं, ये मेडिकल ऑफिसर हैं गुजरात में और इन्होंने वहाँ कमाल किया हुआ है। आबिद जी भी मेडिकल ऑफिसर हैं उत्तर प्रदेश में और एमडी पीएचडी हैं। मैडम का जो आप देवांगी जी हैं और इनके मैं कुछ पिक्चर्स आगे दिखाऊँगा कि इन्होंने किस तरीके से अपने आप को एस्टेब्लिश किया है Ayurveda में। ऐसे ही अपने राय साहब एस के राय हैं इलाहाबाद में, इनका भी मैं जिक्र करना जरूर चाहूँगा कि जब इन्होंने फाइनल BAMS किया, इनके फादर इलाहाबाद में रेलवे में पोस्टेड थे, तो उन्होंने कहा कि अब क्या करोगे, उन्होंने कहा मैं प्रैक्टिस करूँगा कि इलाहाबाद का जो भी महँगे से महँगा नर्सिंग होम होगा वहां मुझे एक चैम्बर चाहिए। तो जीवन ज्योति करके इलाहाबाद का एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, वहां इन्होंने अपना चैम्बर लिया और उन दिनों जब इन्होंने स्टार्ट किया तो जो सुपर स्पेशलिटी कंसल्टेंसी थी वो टू हंड्रेड रुपीज़ थी एट that time, तो ही स्टार्ट चार्जिंग two hundred and fifty rupees. अब इन्होंने वहाँ अपना एक बहुत बड़ा सिविल लाइंस में मकान जमीन लेकर जगोत्तम के नाम से एक पंचकर्म का बड़ा सेंटर बनाया है।
इसी तरीके से ये कुछ लोग हैं जो 50 के आसपास हैं। ये तन्मय गोस्वामी जी हैं, उडुपी में बहुत बड़ा रिजॉर्ट है और रसिया में है, एक दो कंट्री में और भी है। नितिन जी हैं, ये विश्व Ayurveda परिषद के नेशनल सेक्रेटरी भी हैं और ग्रेटर नोएडा में एक seven star bliss health village के नाम से इन्होंने बनाया है। Seven star means the centre having excellent seven star facilities. Vaidya Balendu ji हैं, ये यंगेस्ट पद्मश्री हैं Ayurveda कह सकते हैं। इनके तीन फॉर्मुलेशन अभी नए नए मतलब रिसेंटली इन्होंने कमर्शियल उसके लिए दिए हैं, जिसका इन्होंने ढाई ढाई करोड़ रुपया चार्ज किया है। ऐसे ही ये कुछ अगर दिख रहे हैं आपको, चार पांच लोग हैं मेरे साथ में, ये सब Ayurveda के लोग हैं और ये सब ऑस्ट्रेलियन हैं, माने now they are working in Australia. ये संतोष यादव है, मेलबर्न में है और बहुत अच्छा काम वहाँ Ayurveda पे ये लोग कर रहे हैं। अब आप ये देखिए कि आपको ये ऐसा बनना है जो आजकल छवि आ रही है कि कहीं भी टेंट लगाकर Ayurveda का काम हो रहा है, या कुछ ये इमेजेस हैं। ये नासिक का Ayurveda हॉस्पिटल का क्लिनिक है, ये उसका रिसेप्शन है। ये अभी मैंने देवांगी जी का जो वर्णन किया, ये उनका जोगी हॉस्पिटल की कुछ पिक्स है। तो लोगों के मन में रहता है ना कि Ayurveda में कुछ नहीं है, सो you can notice ये उनका वहाँ की फार्मेसी है, यहाँ से एंट्री है, ये रिसेप्शन है, अगेन रिसेप्शन। तो ये उनका चैम्बर है, ये पंचकर्म का रूम है। तो ये मैं आपको इसलिए दिखाया कि आप थोड़ा सा देखिए कि Ayurveda कहाँ है। अब Ayurveda वो Ayurveda नहीं रहा कि वैद्य जी के पास चारों तरफ कूड़ा कबाड़ा या अनहाइजेनिक कंडीशंस हैं। Now it totally depend upon you which way you want to grow. अब इसके बाद में ये तो आई बात सारी कि हम Ayurveda में ये ये कर सकते हैं। BAMS के बाद में बियॉन्ड BAMS आप क्या कर सकते हैं? आप मैन्युफैक्चरिंग में जा सकते हैं। Ayurvedic मैन्युफैक्चरिंग में दो बड़े फील्ड हैं, एक फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट में which you can achieve by your knowledge which you gathered during these five years. अच्छे से पढ़ेंगे, जितने भी Success स्टोरीज हैं सबके पीछे एक ही चीज है कि Ayurveda को बहुत अच्छे से पढ़ा लोगों ने।
मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आजकल बहुत डिमांड में है, चूँकि बहुत बड़ी संख्या में स्टार्टअप Ayurveda में आ रहे हैं। तो कैसे टैबलेट बनती है, किस तरीके से मोस्ट मॉडर्न फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी को Ayurveda में इंटीग्रेट किया गया है, इस सब की जानकारी आपको अगर है तो there is a huge gap, बहुत आवश्यकता है इसकी। मेडिसिनल प्लांट बहुत बड़ा फील्ड है। एग्रोनॉमिक्स, एग्रोनॉमी नहीं एग्रोनॉमिक्स, यानी कि एग्रीकल्चर को how you can integrate agro, agriculture with economics. तो एक ही एग्जांपल दूँगा कि हमारे वे सारे बच्चे जो अभी फर्स्ट ईयर में हैं और उनके पास में एग्रीकल्चर लैंड है, तो अभी तक जो कन्वेंशनल खेती होती आ रही है उसके स्थान पर आप अपने Ayurveda के ज्ञान को आगे बढ़ाकर आप वहाँ मेडिसिनल प्लांट ग्रो कर सकते हैं, और उस मेडिसिनल प्लांट की अगर प्रोसेसिंग भी आप वहीं कर सकते हो तो ये एक वैल्यू एडिशन हो जाता है। एग्जाम्पल, अगर आपने हल्दी लगाई है या आपने अश्वगंधा बोया है तो वहाँ से उसको आपने कलेक्ट किया और जो हर्ब सेलर्स हैं उनको बेच दिया, तो आपको बहुत थोड़ा सा ही मार्जिन मिलेगा। लेकिन अगर वहीं आपने उसको एक्सट्रैक्शन करने का प्लांट लगा लिया तो आपकी इनकम मल्टीफोल्ड बढ़ जाती है, and because you are trained for that. इसलिए मेडिसिनल प्लांट में एक बहुत बड़ा फील्ड है। स्पोर्ट्स मेडिसिन, हो सकता है जितने बच्चे आज जुड़े हुए हैं उनको लगे कि स्पोर्ट्स मेडिसिन में भी Ayurveda का कोई रोल हो सकता है क्या, but again it is a very promising sector कि जहाँ बहुत कुछ काम करने को है। और अगर आप क्रिकेट को फॉलो करते होंगे जैसा कि ज्यादातर नौजवान करते हैं, बच्चे करते हैं, तो चार पाँच छह साल हो गए होंगे, आप थोड़ा सा अपने आप को बैक उसमें जाकर कोशिश कीजिए कि हमारा एक क्रिकेटर था यहाँ का, दिल्ली का, उसको इंजरी हुई और वो पंद्रह दिन तक उसने इलाज कराया श्रीलंका में, तो that was an Ayurvedic resort जहाँ से वो ठीक होकर आए। ऐसे ही अगर आप स्पोर्ट्स मेडिसिन में जाना चाहते हैं तो जस्ट एक मैं आपको इंसाइट दे रहा हूं, आपको क्या स्टडी करना पड़ेगा, आपको ये स्टडी करना पड़ेगा कि आप अगर रेसलिंग में इंटरेस्टेड हैं तो रेसलिंग में किस तरीके की इंजरी होती है, वहाँ उनका घुटना टूट सकता है, उनके ईयर लोब्स अमूमन टूटे हुए मिलेंगे आपको, उनके नोज बोन टूट जाएगी, तो आपको उस इंजरी को ध्यान रखना है। सेकेंडली, Ayurveda की कौन औषधि या कौन हमारा पंचकर्म का प्रोसेस उसकी हीलिंग को ज्यादा फॉरवर्ड कर सकता है, ज्यादा फास्ट कर सकता है। तो ये सारे you, you take any sports and try to understand what type of injuries occur during, uh, the practice और ड्यूरिंग द गेम, उसी के अकॉर्डिंग आप इसको कर सकते हैं। वेलनेस सेंटर आजकल बहुत कॉमन सा नाम हो गया, भारत सरकार ने भी लगभग लगभग बारह हजार के करीब, uh, वेलनेस सेंटर अक्रॉस इंडिया खोले हैं। Clinical research again a new field, अगर आप लोगों का लिटरेरी थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो आप क्लिनिकल, uh, रिसर्च में पीजी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स बहुत सारी यूनिवर्सिटीज करा रही हैं, एमबीए कर सकते हैं। मुझे नहीं पता आप लोगों के दिमाग में कभी आया होगा क्या कि Ayurveda का बच्चा भी एमबीए कर सकता है, but yes I remember almost ten years back स्टेट आयुर्वेदिक कॉलेज लखनऊ के एक ही बैच के पंद्रह बच्चों ने कैट क्लियर किया था। इसके अलावा आप हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में जा सकते हैं। ऑल इंडिया Ayurveda इंस्टीट्यूट जो प्रीमियम इंस्टीट्यूट है भारत का, वहाँ उन्होंने एक्सक्लूसिवली आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स के लिए हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स स्टार्ट किया है। बाकी और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में BAMS एज एलिजिबल डिग्री को मान के एडमिशन देते हैं। इग्नू जो इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी है, वो भी हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन कराती है। आप मास्टर इन पब्लिक हेल्थ कर सकते हैं, बहुत बड़ा फ़ील्ड है। उसके बाद में कंटेंट राइटर की बहुत डिमांड है। वीडियोस के लिए, यूट्यूब्स के लिए, माइक्रो ब्लॉगिंग साइट्स के लिए बहुत सारा कंटेंट Ayurveda से रिलेटेड ऑथेंटिक चाहिए, उसकी भी बहुत बड़ी डिमांड है। आजकल एक बहुत बहुत बड़ी संख्या में हमारे ग्रेजुएट्स हायर किए जा रहे हैं इंश्योरेंस क्लेम सेटलमेंट ऑफिसर। क्योंकि चार साल से आईआरडीए ने जितने भी इंश्योरेंस प्रोवाइडर्स हैं उन सबको ये कहा है कि आप आयुष की जो पद्धतियाँ हैं उनको भी आप उसमें कवर करेंगे, और उनके पास में क्वालिफाइड स्टाफ नहीं है जो एक्सेस कर सके कि किस तरीके से होता है, तो वहाँ भी एक एम्प्लॉयमेंट के लिए बहुत बड़ा फ़ील्ड है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आईपीआर, फार्मा में रिसर्च एंड डेवलपमेंट, ये थोड़ा सा कठिन विषय है। समय मिले तो देखिएगा कि आईपीआर का क्या रोल होता है और हम किस तरीके से उसमें जा सकते हैं। बहुत कम लोग Ayurveda के हैं जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एक्ट को जानते हैं या उस फ़ील्ड में उन्होंने कुछ काम किया है। साइकोलॉजिस्ट, मेरा अपना मानना यह है कि Ayurveda अगर अच्छे से पढ़ा है किसी ने तो Ayurveda से बड़ा साइकोलॉजिस्ट कोई नहीं हो सकता। So after BMS you can go for masters in psychology और इन क्लिनिकल साइकोलॉजी। आईपीएस और आईएएस, स्टेट सिविल सर्विसेज और पुलिस सर्विसेज, अभी चूँकि मैं आप लोगों का रिएक्शन नहीं देख पा रहा हूँ, बट जितने भी ये जो सीरीज है ये लगभग 25 कॉलेजेस में हम कर चुके हैं और इस इसी साल जो ट्रांजैक्शनल कैरिकुलम था पाँच कॉलेजेस में हम इसको फिजिकली किया है, तो तब बच्चों से अंदाज लगता है कि दे और हैव वेरी आश्चर्यजनक उनको लगता है कि आईपीएस और आईएएस भी BAMS हो सकते हैं क्या। स्टडी अब्रॉड, बाहर आप किस तरीके से जाकर अपने आप को सेटल कर सकते हैं क्या, तो वहाँ लेटरल एंट्री है, Ayurveda को एज स्पेशलाइज्ड फ़ील्ड बाहर रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता, लेकिन मास्टर इन पब्लिक हेल्थ और साइकोलॉजी ये एक बहुत बड़ा फ़ील्ड है जहाँ हमारे बच्चे खूब बाहर जाते हैं। वो फिर कभी एक सेशन ऐसा ही रखा जा सकता है कि हम बाहर कैसे जा सकते हैं। अभी अभी मैंने कंटेंट राइटर की बात करी थी, ये 2018 में पीजी एंट्रेंस एग्जाम में इस लड़की ने टॉप किया था और ऐसे ही कंटेंट राइटर पे जब चर्चा हो रही थी तो अब उसने अपना चारू शर्मा है, इसने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया है और ये बच्चों को ट्यूटोरियल देती है कि कैसे आप पीजी एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं।
ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सब लोग अगर मोबाइल से जुड़े हैं तो हो सकता है बहुत क्लियर आपको ना दिखे। ये सारे के सारे लोग, नीलेश से लेकर राजेंद्र कुमार जी, जिंसी विलियम, ज्वाला नितिन, बोंदारेस बलीराम जी, ये सारे BAMS हैं और आज की डेट में ये सभी के सभी सीनियर आईएएस ऑफिसर्स हैं भारत सरकार की प्रशासनिक सेवा में। आप पंजाब में कमिश्नर हैं म्यूनिसिपल के और श्री लक्ष्मी विलियम जो नीचे है, ये यूपी में ही आईएएस हैं। पिछले जब मेरा कांटेक्ट हुआ था तो प्रतापगढ़ में, ये फतेहपुर में असिस्टेंट मजिस्ट्रेट थी when she started his career in Uttar Pradesh. और नितिन ज्वेल्स, ये आसाम उड़ीसा गवर्नमेंट में मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, वहाँ का एक पब्लिक सेक्टर कंसर्न है इपकॉल। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट हैं कि आप BAMS करने के बाद में कहाँ जा सकते हैं। हमारे देश में आईएएस से ज़्यादा लुक्रेटिव कोई सर्विस नहीं है। तो ऐसे हमारे 50 से अधिक ग्रेजुएट्स हैं जो बेसिकली BAMS हैं और उन्होंने सिविल सर्विसेज को क्रैक किया। ऐसे ही राखी मित्तल है, ये जॉइंट डायरेक्टर हैं आयुष की ही, हिमाचल प्रदेश से ही BAMS किया और उसी डिपार्टमेंट में जॉइंट डायरेक्टर रही। ऐसे ही जयावती ठाकुर हैं, ये बीडीओ कुल्लू है, तो ये स्टेट सर्विसेज में है। और इसमें जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो बताता हूं मैं वंदना वर्मा का। ये डॉक्टर वंदना वर्मा जी हैं, ऋषिकुल से इन्होंने BAMS किया, उसके बाद में इन्होंने यूपी का जो अपना स्टेट सिलेक्शन कमेटी यूपीएससी वो क्रैक किया और ये बीडीओ हो गई। लेकिन बीडीओ बनने में भी इनको लगा कि this is not the right place. उसके बाद में इन्होंने उत्तराखंड को पुलिस सर्विस कमीशन को अपेयर हुई और ये उनकी लेटेस्ट फोटो है, ये रुद्रपुर में डिप्टी एसपी है। बलीराम जी बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, महाराष्ट्र कैडर के हैं, महाराष्ट्र से ही BAMS किया है। ऐसे ही श्री लक्ष्मी मैंने बताया उत्तर प्रदेश में हैं, नीलेश जी उड़ीसा के हैं और केतन पटेल जी, केतन पटेल जी आईपीएस हैं, महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और फरीदकोट के एसएसपी हैं। ये ऊपर वही एक अपने कॉलेज में जब जिन, जिनसी आर विलियम गई थी तो ये उस उनके कॉलेज ने उनको फेलिसिटेट किया था, ये उस टाइम की फोटो है। और ये राजेंद्र जी हैं जो सबसे सीनियर मोस्ट BAMS अगर गवर्नमेंट में हैं, तो ये आज की डेट में भी पीएम ऑफिस में डायरेक्टर हैं।
ये दो और चित्र हैं जिन पे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं रमा जय सुंदर जी को। Rama Jay Sundar ji presently All India Institute of Medical Sciences New Delhi में department of nuclear magnetic resonance में प्रोफेसर हैं। आप पीएचडी हैं एनएमआर में, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी यूके से। जब इनको लगा कि मुझे Ayurveda में इंटरेस्ट है तो इन्होंने छह साल की छुट्टी ली और श्री जयेंद्र सरस्वती Ayurveda कॉलेज तमिलनाडु से इन्होंने BAMS किया। अभी जो कोविड पर मल्टी डिसिप्लिनरी टास्क फोर्स बनी है उसमें भी आप एक मेंबर हैं। ये एग्जाम्पल मैं आप लोगों के लिए इसलिए दे रहा हूं कि highly placed, highly qualified scientist होने के बाद भी उनको Ayurveda में इंटरेस्ट हुआ और अब वो Ayurveda की बहुत अच्छी स्पीकर भी हैं and she integrate Ayurveda with modern science in a very smart way. ये शायद सब लोगों ने देखा होगा, ये कौन है, इनका नाम अभी सामने होते तो हम पूछते आपसे। ये एक्टर हैं विनीत सिंह। इनकी तीन फिल्में बहुत बहुचर्चित हुई, एक मुक्केबाज, गैंग ऑफ वासेपुर और अभी नेटफ्लिक्स या प्राइम वीडियो पर एक बड़ी सीरीज आई थी बार्ड ऑफ ब्लड्स, उसमें भी इनका। अब इनकी फोटो यहाँ क्यों है? ये क्वालिफाइड BAMS हैं और एमडी हैं Ayurveda में। जैसे जय सुंदर जी का इंटरेस्ट Ayurveda में हुआ, इनका इंटरेस्ट यहाँ से हटकर एक्टिंग में चला गया and now he is a good established actor. अब लास्ट में ये नजदीक हम आ रहे हैं अपने टाइम के, एक घंटा मुझे मिला था, एक घंटा होने जा रहा है। कुछ फॉरेन लैंग्वेजेस हैं जो आपके लिए बहुत दरवाजे खोल सकती हैं। उसमें आप फ्रेंच सीख सकते हैं, जैपनीज सीख सकते हैं, इटालियन, रशियन, मैंडेरियन। ये जिस सीक्वेंस में मैंने इनको लिखा है सीखने में उतनी ही आसान है। संस्कृत ऑफ कोर्स आपको आना चाहिए। उसके बाद में अगर सिंपलेस्ट इंग्लिश लैंग्वेज है जो सबसे जल्दी आप सीख सकते हैं वो फ्रेंच है, फिर जैपनी, फिर Italian, then Russian, then Mandarin means Chinese. इनको सीखने से क्या होगा कि जब आप इनके बेसिक कोर्स कर लेंगे, यानी कि आप इस पोजीशन में हो जाएंगे कि आप इसको इंटरप्रिटेट कर सकें, तो आपके लिए एक इतना बड़ा कैनवास आएगा, आप यकीन नहीं कर सकते कि Ayurveda की इन डेप्थ नॉलेज होने के बाद अगर आपके पास में ये फॉरेन लैंग्वेजेस हैं तो आप कहां जा सकते हैं, you can not imagine right now. लेकिन कुल मिलाकर ये लास्ट स्लाइड है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे सुना। लेकिन अंत में यही बात मैं कहूंगा कि बिना मेहनत के आज तक किसी को कुछ भी अचीव नहीं हुआ, कुछ भी नहीं। अगर किसी को हुआ है तो वो बहुत शॉर्ट टर्म है।
आप मुझसे, मेरा मोबाइल नंबर है, जब आपका मन करे आप टेक्स्ट कर सकते हैं। ये मेरी ईमेल आईडी है, लिंक्डइन पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट मैं करूंगा अभी सभी बच्चों से, चूँकि ये आपके पास क्लिकेबल उसमें नहीं पहुंच रहा होगा लिंक, आप यूट्यूब चैनल है मो myownayurveda, very simple name, myownayurveda, उसको जाइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए। और वहाँ पर अभी हम लोगों ने कोविड से रिलेटेड पंद्रह लेक्चर्स की एक सीरीज की है, वो सारे के सारे लेक्चर्स वहाँ पर हैं, उनको जरूर देखिए। आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस आएगा आज आप उसको इमेजिन नहीं कर सकते कि किस तरीके से हमारे लोग काम कर रहे हैं।